LCM and HCF of 72 and 108 using prime factorization method. इस वीडियो को पूरा देखिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। चलिए हम शुरुआत करते हैं। यहाँ पर देखिए हम क्या करते हैं, अपने इनके प्राइम फैक्टर करने के लिए प्राइम नंबर से डिवाइड करते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों मैंने कुछ प्राइम नंबर लिखे हैं two three five seven one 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 three one seven one nine. तो मैं अपना टू से डिवाइड करना शुरू करूँगा। तो यहाँ पर देखिए आप जैसे ही सेवन टू को टू से डिवाइड करेंगे इस प्रकार से, तो आपका डिवाइड होगा ये आपका थर्टी सिक्स टाइम। इसको अगेन टू से डिवाइड किया वन एट टाइम हुआ। इसको अगेन टू से डिवाइड किया नाइन टाइम हुआ। नाइन को थ्री से डिवाइड किया थ्री टाइम, थ्री में थ्री का डिवाइड किया वन टाइम। आप इसको ऐसे समझिए, टू का डिवाइड किया इतने टाइम, टू का डिवाइड किया इतने टाइम, इसमें थ्री का डिवाइड इतने टाइम, ठीक है। यानी आपका दो का बहत्तर में भाग दिया छत्तीस बार, इसमें दो का भाग दिया अट्ठारह बार, अट्ठारह में दो का भाग नौ बार, तीन का नौ में भाग तीन बार। ओके, समझ आ गया। यानी आपके यहाँ पर इसके abhajya gunankhand क्या आ गए, ये आ गए दो गुणा दो गुणा दो गुणा तीन गुणा तीन। इसकी बात करेंगे, देखिए इसमें मैंने दो का डिवाइड किया पाँच टाइम चला गया, चार टाइम, दो का डिवाइड किया दो टाइम सात टाइम, दो का डिवाइड नहीं होगा, तीन का डिवाइड नौ टाइम, तीन में तीन नौ में तीन का डिवाइड तीन टाइम, तीन में तीन का आपका डिवाइड एक टाइम। तो यहाँ पे वन ज़ीरो एट के आपके प्राइम फैक्टर आ गए दोस्तों। देखो टू आपका टू टाइम आया हुआ है, उसके बाद थ्री आपका यहाँ पर थ्री टाइम आया हुआ है। अब सर्वप्रथम हम बात करते हैं अपने HCF की। इसकी फुल फॉर्म याद करो। फुल फॉर्म क्या होता है, हाईएस्ट कॉमन फैक्टर, यानी दोनों का कॉमन फैक्टर क्या है उनको लेना है, ठीक है। यहाँ तक बात समझ आ गई। इनका मल्टीप्लाई कर दो, नौ मल्टीप्लाई चार कितना होता है दोस्तों आपका छत्तीस होता है। ये काम हो गया। बात करते हैं अपने LCM की। देखो जो दोनों के कॉमन फैक्टर है उनको तो लेना ही है, समझ आ गया। अब जो बचे फैक्टर ले लो, यहाँ पे कौन बचा हुआ है, टू बचा हुआ है, यहाँ पे थ्री बचा हुआ। अब ऐसा क्यों करते हैं, इसका कॉन्सेप्ट समझिए। देखिए LCM क्या होता है, ऐसा नंबर होता है जो कि दिए गए नंबर से कंप्लीट डिवाइड होगा। तो कोई भी नंबर किसी नंबर से कब डिवाइड होता है, जब उस नंबर के जिस नंबर में डिवाइड कर रहे हैं उसमें फैक्टर होने चाहिए। तो यहाँ पर देखिए 72, देखिए इसका पहले मल्टीप्लाई कर देते हैं, उसके बाद आपको अच्छे से समझ आएगा। यहाँ पर टू मल्टीप्लाई टू और ये कितना हो गया दोस्तों आपका, इसको देखिए थ्री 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 कितना, थ्री टाइम है, उसके बाद टू टाइम है, यानी वन ज़ीरो एट हो, वन ज़ीरो एट हो गया। और ये मल्टीप्लाई टू, कितना 216 आ गया। अब देखो मैं जो बात बताना चाह रहा हूँ उसको ध्यान से समझना, ध्यान से सुनना। कोई भी नंबर किसी नंबर से कब डिवाइड होता है, जैसे बहत्तर से ये आपका 216 कब डिवाइड होगा, यदि इसमें बहत्तर का डिवाइड करें, जब आपके बहत्तर के यहाँ पे डिवाइड होने का मतलब कंप्लीट डिवाइड होना चाहिए, जब बहत्तर के फैक्टर इसमें हो तो इसका मतलब क्या है, ये फैक्टर, तो देखिए बहत्तर के फैक्टर क्या है आपका टू थ्री टाइम है, तो यहाँ आपका टू थ्री टाइम मिल गया, थ्री टू टाइम है तो ये थ्री टू टाइम मिल गया। ओके, 108 को देखिए यहाँ पे टू टू टाइम है और थ्री आपका थ्री टाइम है, देखो इसके भी फैक्टर मिल गए, नहीं दोनों से कंप्लीट डिवाइड हो रहा है। तो हम यहाँ पे क्या करते हैं इस चीज़ को लाने के लिए, पहले तो दोनों में कॉमन फैक्टर ले लेते, उसके बाद बच्चे फैक्टर को ले लेते, नहीं सारे फैक्टर इसमें आ जाते हैं। जबकि HCF इसका उल्टा काम करता है, ये दोनों को डिवाइड करने का काम करता है। तो कोई भी नंबर किसी नंबर से कब डिवाइड होता है, जब उसके फैक्टर उसमें हो। तो यहाँ पे HCF को देखो क्या है, two multiply two multiply three multiply three, तो देखो 72 इससे डिवाइड होगा, बिल्कुल होगा। देखिए इसके जो फैक्टर यहाँ पे पड़े हैं two multiply two multiply three multiply three, इसमें भी पड़े हैं, इसीलिए दोनों को कॉमन फैक्टर लिए। तो ये अंतर रहता है इसके पीछे का, ये आपका लॉजिक है। धन्यवाद, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।